हेलो एवरीवन, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल, आज मैं हम सभी के साथ एक ऐसा वीडियो लाई हूँ जिसमें आपके जितने भी डाउट से रिलेटेट टू मणीपाल पीजीटीबी अफ कोर्स, उसका मैं यहाँ पर आंसे करूँगी, मैंने पहले एक वीडियो डाला उसके बाद से मुझे इतने सारे कॉमेंट्स आ रहे हैं, जो उन्हें समझ ही नहीं आ रहा है कि एक्चुली में यह प्रोग्राम होता क्या है और इसमें हम जाते कैसे हैं, तो सबसे पहला कर्शन कि आप प्रिपरेशन किस एक्जाम की कर रहे हैं, पॉब्लिक सेक्टर बैंक की या प्राइवेट सेक्टर बैंक की, क्योंकि अगर आप पॉब्लिक सेक्टर बैंक की ही प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो यह मनिपाल पीजडी भी अफकोर्स अब डिस कंटिन्यू हो चुका है, यह बात बहुत सारे एस्पारेंट्स को क्लियर ही नहीं है कि क्या यह अगर आपको किसी भी पॉब्लिक सेक्टर बैंक में जाना है, तो आपके पास अब एक ऑप्शन है, वह है आई-पी-पी-एस-पी-ओ, अब जो कैन्रा बैंक और सिंडिकेट बैंक भी बीच में एक या दो साल इस प्रोग्राम को लेकर आये थे, जिससे मेरा सेलेक्शन भी अगर आपको किसी भी पॉब्लिक सेक्टर बैंक में जाना है, तो आप इस प्रोग्राम के बारे में सर्च करना और इसके बारे में काफी सारी जगव वीडियोस देखना बंद कर दीजिए, क्योंकि ऐसा आप कुछ भी नहीं आएगा, अगर इन फ्यूचर आता है, तो फिर मैं इसकी नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करूंगी, अब काफी सारे एस्पारेंट्स कॉमेंट्स में ये पूछने हैं कि इसके लिए कहां से अप्लाय करना है, इसके लिंक कहां से मिलेगी, इसका क्या प्रोसीजर होता है, तो ये सारे कर्शन्स आपके माइंड में अब बैंक, ऐसे काफी सारे बैंक से जो इस प्रोग्राम के थ्रूँ आपको बैंक में जॉब देते हैं, लेकिन उसका जो प्रोसीजर होता है, उसकी कोई एक्जाम, इंटर्व्यू जैसे पब्लिक सेक्टर बैंक हुआ करती थी, बी ओ बी, कैनरा बैंक में वैसी नहीं होती है, इसकी सेलेक्शन प्रोसेस, इसके लिए आपको उनकी इंडिवीज्वल जो वैब साइट है, जैसे इसे बैंक की एक्सेस बैंक की वहाँ पर जा कि इसके बारे में सर्च करना पड़ेगा, इसका कोई ऐसा नोटिफेकेशन नहीं आता, सेब इंटर्व्यू के थूँ आपको सेलेक्ट कर लेते हैं, और इसका जो प्रोग्राम होता है, उसकी जो फीस होती है, वो नौन रिफंडेबल होती है, लेकिन अगर वहीं बात करें कि जब यह पहले पब्लिक सेक्टर बैंक में आता था, तो इसकी फीस रिफंडेबल होती थी, और जो पब्लिक सेक्टर बैंक में जाते हैं तो वहां आपकी सैलरी इतनी नहीं होती है एक नॉनल सैलरी होती है अपकी आलॉंस भी वहांपर नहीं मिलते हैं तो सबसे पहला तो यह मैंच में क्लियर कर लीज sıqe कि जूशार की घ्रूजरम कौर्स होता है इसे कौरने के बाद बैंक में जौब लगती है तो ऐसा नहीं था इसकी 1x पीर पी जैसी यह एक्जाम होगर थी उस्स एकजाम ध को धम देते थे उसका फिर exam में selection होता था बस फर्क ये था कि इसमें pre or mains नहीं होता था इसमें सिर्फ एक exam होता था उसके बाद जब selection होता था तो interview हुआ interview होने के बाद पूरा list आया उसके बाद फिर हमारा एक bank में selection हो गया लेकिन उस selection के पहले एक साली course करना था तो इसकी procedure ऐसे हुआ करती थी ऐसा नहीं होता था कि आप पहले course करोगे उसके बाद आपका selection bank में होगा तो ये सब भी अब कोई मतलब का नहीं है क्योंकि अब तो ये program ही आना बंद हो गया है तो ये सब्सक्राइब करेंगी था कि आपके जाए नहीं होगा था क्या नहीं है